हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आए हैं। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले जो मेरा चैनल है उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो पसंद आता है उसको लाइक जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, हम लोग अपने घर पे सोलर तो लगा लेते हैं, जैसे कि यहाँ भी लगा हुआ है, उसके बाद netmetering भी हो जाता है, लेकिन जब बिल की बारी आती है, जब बिल हमको मिलता है तो उसमें समझ में नहीं आता है कि हमारा जो सोलर है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है या कितना कर रहा है। मीन जो हमारा जो बिजली बिल है वो कम हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि यही बोल करके तो ऑन ग्रिड प्लांट लगाते हैं, लेकिन हमको क्या बेनिफिट मिल रहा है ऑन ग्रिड प्लांट लगाने से, वो आज इस बिल के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करेंगे। इस कड़ी में हमने तीन डिफरेंट कंज्यूमर का हमने बिल लिया हुआ है और तीनों को हम कंपेरिजन करेंगे, बिकॉज तीनों में डिफरेंट टाइप का सोलर लगा है और तीनों का फेज भी अलग अलग है। इसमें पहला बिल है नितिन कुमार जी का, और इनके यहाँ थ्री फेज का कनेक्शन है और इन्होंने 10 किलोवाट का लोड सेंक्शन ले रखा है और 10 किलोवाट का सोलर भी लगा रखा है। ये आपको स्वीकृत भार जो दिखा रहा है 10 किलोवाट का, ये है इन्होंने लोड सैंक्शन करा रखा है। और एक नीचे में लिख रहा है अभिलिखित डिमांड, मतलब उन्होंने 5 किलोवाट का डिमांड किया, मतलब 5 किलोवाट ही यूज किया है मैक्सिमम। कनेक्शन का विवरण के नीचे में जो लिखा है जमानत की जमा राशि, मीन्स आपने जो एडवांस जमा किया है मीटर कनेक्शन लेने के टाइम पे, वो आपने किया है कितना, 2500 रुपया, वो आपका एडवांस के रूप में जमा है। और ये इसी महीने का बिल है, देख रहे हैं आपको यहाँ ऊपर में दिख भी रहा होगा कि बिल माह कौन से महीने का है, तो जनवरी 2023 का है। अब सबसे नीचे लिखा है मीटर पाठन का विवरण, उसमें लिखा है मीटर संख्या, तो मीन्स आपके यहाँ जो मीटर लगा है उसका ये नंबर है, उस पर लिखा होगा ये नंबर। लोगों के मन में एक डाउट और रहता है, वो ये कि किस मीटर का रीडिंग जो है इलेक्ट्रिसिटी विभाग करती है। तो इसमें आपको दो रीडिंग दिखा रहा है, एक ऊपर में है और एक नीचे में है, लेकिन मीटर नंबर एक ही है। इसका मतलब है कि ये जो रीडिंग है ये नेट मीटर का रीडिंग है, क्योंकि वो बाई डायरेक्शनल होता है और इसी वजह से यहाँ पे दो रीडिंग दिया है, जिसमें ऊपर वाला जो रीडिंग है वो इंपोर्ट है जो आपने यूज किया है घर में, और नीचे वाला जो रीडिंग है वो जो आपका जो सोलर प्रोडक्शन किया है जितना यूनिट वो आपने एक्सपोर्ट कर दिया, वो वाला रीडिंग यहाँ आपको नीचे में दिखा रहा है।
और लास्ट में जो खपत यूनिट दिखा रहा है, जिसमें ऊपर वाला है इंपोर्ट यूनिट जो है 445 यूनिट और नीचे वाला एक्सपोर्ट यूनिट जो है 477 यूनिट। चूँकि हमने 10 किलोवाट का सोलर लगा रखा है और यूज किया है 5 किलोवाट का ही, इसीलिए हमको इस महीने में बिल नहीं आने वाला है, क्योंकि हमने एक्सपोर्ट ज़्यादा किया है और इम्पोर्ट कम किया है। और इसीलिए यहाँ पे वर्तमान विवरण में दिखा रहा है ऊर्जा शुल्क जीरो, और यहाँ पे 10 किलोवाट का बाईफेशियल पैनल लगा है लूम सोलर वाला, और ग्रोवाट का इन्वर्टर लगा है 10 किलोवाट वाला।
नेक्स्ट बिल है सुनील कुमार जी का, और इनके यहाँ सिंगल फेज का कनेक्शन है।
और इन्होंने तीन किलोवाट का लोड सेंक्शन करा रखा है और तीन किलोवाट का ही सोलर भी लगा है और यहाँ पे पॉली पैनल लगा है। और इन्होंने जो यूज किया है अपने घर में अधिकतम जो लोड है वो 1.2 किलोवाट तक का ही लोड यूज किया है। और इतना तो पता ही है कि सिंगल फेज का कनेक्शन लेने में हमको बारह सौ रुपये का देना पड़ता है और अगर थ्री फेज लेते हैं तो पच्चीस सौ रुपया देना पड़ता है। एज ए डिपॉजिट, मीटर के लिए डिपॉजिट करना पड़ता है।
और इस बिल में जो मीटर रीडिंग है उसके अनुसार इन्होंने एक्सपोर्ट कर रखा है एक सौ उनतीस यूनिट, लेकिन यूज किया है मात्र 105 यूनिट, मतलब यहाँ फिर से एक्सपोर्ट ज़्यादा किया हुआ है। इसका मतलब कि इनका भी बिजली बिल जीरो आने वाला है और इसीलिए ऊर्जा शुल्क जो है जीरो है।
अब हम लोग नेक्स्ट बिल की तरफ चलते हैं और इस बिल को समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पे हमने विक्रम का सोलर लगाया हुआ है साढ़े चार किलो वाट का और लोड सेंक्शन करा रखा है छः किलो वाट का। बट यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बोला कि इसमें कुछ डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि इन्होंने जितना लोड सेंक्शन किया है उससे ज़्यादा यूज किया है और कितना ज़्यादा यूज किया हुआ है सेवन पॉइंट सेवन किलो वाट का लोड यूज किया हुआ है मैक्सिमम। और इसी वजह से अधिकतम डिमांड प्रभार शुल्क भी इनको लगा है जो बाकी बिल में आपको नहीं दिखा है।
और मीटर रीडिंग के अनुसार आपको पूरा क्लियर दिख रहा होगा कि इन्होंने एक्सपोर्ट किया हुआ है मात्र एक सौ सतासी यूनिट और इंपोर्ट किया हुआ है, मतलब घर में यूज किया है 618 यूनिट, मीन्स ज़्यादा यूज किया है और सोलर लगाया है बहुत कम। इसका मतलब है कि आपको बिल देना पड़ेगा, लेकिन कितने यूनिट का वो यूनिट हमको पता कैसे चलेगा? तो जितना इन्होंने एक्सपोर्ट किया है वो घटा लेंगे कितना इंपोर्ट में से, तो 618 में से हम घटा लेंगे एक सौ सतासी यूनिट, तो जो 431 यूनिट हमको शेष बचा उतना का ही हमको बिल पे करना है इस महीने का, ठीक है। मतलब ये हमारा हो गया घोषित यूनिट और इतना ही यूनिट का हमको इस महीने में बिल पे करना है। वही अगर हम चेक करें नितिन जी वाले में तो इसमें देख रहे हैं घोषित यूनिट जीरो है, जबकि एक्चुअल बिल तो माइनस में है क्योंकि हमने एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रखा है, लेकिन घोषित यूनिट में वो माइनस में नहीं दिखाएगा, उसको जीरो ही दिखाएगा। सेम कंडीशन सुनील जी में भी है, यहाँ भी एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रखा है और यूज बहुत कम किया है, तो यहाँ भी घोषित यूनिट जीरो ही है। यहाँ पे आप लोगों के मन में एक डाउट आएगा कि हमने जो एक्सपोर्ट किया ज़्यादा मात्रा में वो यूनिट हमारा गया कहाँ, तो वो कहीं नहीं गया है, वो भी लिख के आता है, लेकिन कहाँ पे लिख के आता है अब वो बताते हैं। अब चलते हैं थोड़ा सा नीचे, थोड़ा सा नीचे जाने पे लिखा है सौर ऊर्जा का शेष, और यहाँ पे आपका पूरा डाटा रहता है कि आपने कितना एक्सपोर्ट कर रखा है एक्स्ट्रा इस महीने का पूरा इंपोर्ट का काट करके। और उसके थोड़ा सा जस्ट नीचे में लिखा है कि औसत आपूर्ति घंटा, मतलब आपके एरिया में मैक्सिमम कितना घंटा बिजली अवेलेबल रहता है वो भी अब इसमें लिखा हुआ है, कितना तेईस पॉइंट चौरासी आवर, इतना घंटा वहाँ पे हमेशा बिजली रहता है। और उसके जस्ट बाजू में लिखा है पिछले ग्यारह माह का खपत, मतलब एक तो वर्तमान में अभी दे ही रहा है और बाकी पिछला जो ग्यारह महीना बच गया उसका पूरा खपत का ब्यौरा दे रहा है कि किस महीने में कितने यूनिट का बिल पे करना पड़ा है। और देख रहे हैं कि दिसंबर में जब से इनको नेट मीटर करके दिया है तब से इनका जो बिजली बिल है वो जीरो है, वो भी इसमें पूरा ब्यौरा दे रहा है। और उसी तरह से नितिन जी वाले बिल में भी आपको दिख रहा है कि पिछले माह तक तो उन्होंने एक्स्ट्रा यूनिट गवर्नमेंट को दिया था, मतलब स्टोर किया था मीटर में कितना
120 यूनिट। लेकिन इस माह में जो इन्होंने 24 यूनिट एक्स्ट्रा एक्सपोर्ट किया है, मतलब एक सौ उनतीस को घटा देंगे कितना, 105 में से, तो जो 24 यूनिट आया एक्स्ट्रा एक्सपोर्ट किया इन्होंने, वो कहाँ पे फिर इसमें ऐड हो गया, 120 में ऐड हो गया, तो कितना हो गया टोटल अभी तक 144 यूनिट इन्होंने एक्स्ट्रा जमा कर रखा है। और ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि इन्होंने सोलर ज़्यादा लगा रखा है और यूज कम कर रहे हैं, इसके वजह से। बट शहनाज जी वाले में ऐसा नहीं है, क्योंकि इन्होंने सोलर का कोई सेविंग नहीं किया है। एक महीने में इनका भी बिजली बिल जीरो आया था, क्योंकि इनका जो नेट मीटर है वो हुआ था अक्टूबर महीने में, तो अक्टूबर महीने में इनका बिजली बिल बहुत कम हो गया था और नवंबर में बिल्कुल जीरो ही हो गया था। लेकिन दिसंबर के बाद से इनका जो यूजेज है वो बढ़ गया, जिसके वजह से इनका बिजली बिल आना शुरू हो गया था और इनका कोई अभी सेविंग नहीं बचा हुआ है। देख रहे हैं सौर ऊर्जा का शेष में इनका कोई भी यूनिट शेष नहीं बचा हुआ है।
अब बात करते हैं कि हमको कितना बिल पे करना है, एक्चुअल बिल क्या होता है और कैसे प्राप्त होता है। तो जो ऊर्जा शुल्क है, मतलब जो जितना घोषित यूनिट है उस पर हमको ऊर्जा शुल्क देना होता है। तो जो ऊर्जा शुल्क मिल गया, उसके बाद अविलंब भार, उसके बाद फिक्स्ड चार्ज, ये फिक्स्ड चार्ज सबके लिए सेम रहता है, पर किलोवाट पर सबके लिए सेम लगता है। बट अधिकतम डिमांड प्रभार जो है वो तभी लगता है जब आपने लोड सेंक्शन करा रखा है, उससे ज़्यादा यूज कीजिएगा तब ये चार्जेज लगते हैं। उसके बाद इस आपको कोई चार्जेज नहीं देना हो। उसके बाद इसमें कुछ जीएसटी ऐड होता है, उसके बाद कुछ अनुदान मिलता है, मतलब छूट मिलता है। ये सारा कुछ कट कुट करके आपको एक नेट बिल मिल जाता है और वही बिल आपको जो नीचे दिया हुआ है, जैसे कि इसमें दिया हुआ है उनतीस सौ सोलह रुपया, वो आपको पे करना है। दूसरे बिल में देखते हैं तो इस बिल में चूंकि ऊर्जा शुल्क जीरो है, लेकिन पिछले माह में इन्होंने लेट से पेमेंट किया था और इसी वजह से इनको फाइन लग गया है। उसके बाद फिक्स चार्ज तो सबको लगता ही लगता है, बट इनको एक्स्ट्रा डिमांड शुल्क जो है नहीं लगा है क्योंकि इन्होंने ज़्यादा यूज किया ही नहीं है। और सुनील जी की बात करें तो इनका ऊर्जा शुल्क भी जीरो है और कोई लेट फाइन भी नहीं लगा है, इसीलिए इनके बिजली बिल में सिर्फ जो मीटर का जो चार्ज है एक सौ चौबीस रुपया, वही आपको इसमें दिख रहा है। फ्रेंड्स, सोलर लगने के बाद जो बिजली बिल आता है उसको हमने पूरा अच्छे से समझाने की कोशिश किया है। फिर भी कोई टॉपिक अगर छूट गया होगा तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर इंस्टॉल करवाना है तो ये नंबर फ्लैश कर रहा है, इस पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं।
और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा।
और यदि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव हुआ है तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और आपका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।